आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो, उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ डाउनलोड नाओ हेलो दोस्तों हमारे पास प्रशन दिया गया है कि यदि एक वृत की दो समान जीवा है, है ना, समान जीवा है वृत के अंदर पतिछेत करें तो सिद्ध करना है कि एक जीवा के खंड, दूसरी जीवा के संगत खंडों के बराबर होंगे तो चले देखते हैं, तो हम बना लेते हैं, पहले चित्ध समझाते हैं तो देखिए यहां पे दो जीवाएं हैं ना दोनों की लंबाई क्या है बराबर है तो हमें सिद्ध क्या करना है कि हमारे संगत भाग बराबर होगे अर्थाथ यह वाला जो भाग है ठीक है यह वाला भाग है यह हमारे इस भाग के बराबर होगा ठीक है और हमारे जो दूसरा का भाग है ये वाल बाग इस भाग के बरावर होगा तो हम इसका नाम आंकन कर लेते हैं माले जी पहली जीवा है एह भी दूसरी ृदि और दोनों कहां प्रस्यात कर रहें समझ लिए य actively पर कर रहे हैं ठीक अब क्या करेंगे 63 केंद्र है तो हम केंद्र से इन पर लंब डालेंगे पहले थो थे माली जी हमने इन पर लंब डाले ऐ आप और ये प्यों प्रों क्यूं एखी रिखित कैने अ हम धे बता है कि यह अब देखिए हमएं पता है कि जब जीवाएं समान होती है अर्थात हमाई यहां जीवा जो दी गई एवी बराबर श्रीडी ठीक तो उनका केंद्र से दूरी भी समान होता है अर्थात केंद्र से डाले लंबी भी समान होता है अर्थात यह ओपी किसके बराबर हो जाएगा बराबर हो जाएगा अब देखिए अब हमें आन्तमें जैसे कि मैंने यहां पर यहां पर हाईलाइट करके बता दिया है हमें इने ही बराबर करना है मतलब आन्तमें हमें cm बराबर bm लाना है और am बराबर md लाना है ठीक यह हमें सिध्ध करना है ठीक सिध्ध है अब देखे आगे अभी क्या आया देखे अब देखे ये त्रिभुज हम OPM त्रिभुज OPM वा त्रिभुज OQM में देखें ठीक तो हम देखते हैं कि यह OPM दोनों में क्या है OPM बराबर OPM यह दोनों में OPM बुजा है दोनों त्रिभुज में ठीक है OPM बुजा है ठीक है और OPM बराबर क्या है OQ देखे मैंने यह आपर बता दिया है क्योंकि जीवाएं समान है तो केंदर से जीवाओं की दूरी समान होती है ठीक है अब ये भी समान है और देखते हैं क्या ये जो कोण बन रहा है ये ये वाला ये समकोण है और ये भी समकोण है कोण O, P, M बराबर कोण O, Q, M है न, क्यों समकोण है तो यहाँ पर देखिए कौन से सर्वांग समता लएगी अगर यह सम कोण है यह अगर सम कोण होते से सामने वाला क्या होता है सामने वाला कर्ण होता है यह क्या होगी है कर्ण तो हम देख रहे हैं कि यह दोनो त्रिबुश सर्वांग समता से है ना दोनों त्रिपुष क्या होगा है सर्वांग सम होगा है यह हमारा करण होगा यह हमारी कोई भी भूजा होगी और यह हमारा करण का काम करेगा ठीक है न ओ एम करण होगा तो यह हमारी दोनों त्रिपुष सर्वांग सम होगा है किससे रहस सर्वांग समता से अब देखी अब दोन तरफ चुकी हो गए सरवांगसम तो इनके संगत भाग भी बरावर होंगे तो हम यहाँ से देख क्या लेते हैं कि ये PM बरावर क्या हो जाएगा MQ है न तो PM बरावर आ जाएगा अपना MQ CP CT से है न दो तरफ जब सरवांगसम होते तो तो उनमें सीप सीटी लगा सकते हैं, अर्थात सरवांग सम्त्र वुजों की संगत भाग बराबर होते हैं, ठीक है, अब देखे यह हमारे आगे काम आएगा, पीम बराबर, एमक्यू, अब देखे यहां पे, यह जो, एम है, है न, क्या है, एम, तो यह तो हम प्रस्ट में दि कहीं दिगे, अब देखे अब का हम क्या लिख सकते है, यह जो एब है, है न, इब है, इसे हम लिख सकते है, एप धन लिख सकते है, आज लिख सकते हैं, provisions करे लिख सकते हैं, और चलिटै थोड़ा सरल तक इसे माल लेते है एक्स ठीक इसे है ना PM और MQ को हमने X माल लिया यह दोनों भाग जो हैं यहां यह बराबर है तो और CD को क्या लिख सकते हैं देखिए CD को हम लिख सकते हैं देखिए CM प्लस MQ प्लस QT है ना CM प्लस MQ प्लस QT है ना तो यहां पर देखिए PM और MQ को माल लेंगे X तो यह जागा AP प्लस MB प्लस X और यहां पर आजागा यहां पर आजागा CM प्लस X प्लस QT X और X कट गए यह ना X और X कट गए तो यहां से आगए AP प्लस MB ठीक है AP प्लस MB बराबर आएगा CM प्लस QT अब देखिए हमा यहां पर जो दिया है हमारा विर्थ है इसमें जीवाएं चुकी बराबर हैं है ना देखिए जीवाएं बराबर हैं थीट डिए यहां फिर समझाए हम इसे हमारी वृथ है इसकी जीवाएं बराबर हैं डिक है है यह बराबर हमारा क्या है स्वीडिक और जब हमारे केंद्र से इस पर लंब डालते हैं तो यह शंद माउलती है ने यह भी सम्दिभाइत हो जाएगी ठीक है तो जब जीवाएं बराबर थी तो जीवाओं का आधा भी तो बराबर होंगे है ना हर्तात हम बोल सकते हैं कि ये वाला जो भाग है ये वाले भाग बराबर होंगे है ना ठीक ए भी बराबर जब सीडी था तो दोनों के आधे भी बराब होंगे है और आधे क्या है यह होगा पी और यहां क्यू तो एपी और क्यूडी आधे तो एपी बराबर क्या हो जाएगा क्यूडी तो यहां देखें एपी बराबर क्यूडी है स्वरी एपी और क्यूडी दोनों दिया गया है अगर इसे माल ले वाई है ना इसे माल ले वाई तो हम आगे क्या लिखेंगे यहां पर यह हो जाएगा हमारा y प्लस mb बराबर cm प्लस y y y कड गया तो हमारा आया क्या हमारा आगया mb बराबर cm और देखिए हमारा एक भाग सिद्ध हो गया है है यहां पर आएम है ना धेकिजी हमें यसीण करना तो यह कि सिद्ध पराबर B M तो यह प्नारे S करना देखिं सकते हैं हंए तो यह हमारा हो गया सिद्ध दियक-बाग और अब देखिए यह वाले संगत भाग भी यम बराबर कर लिए कैसे देखिए चुकि जीवाये बराबर थी A B बराबर श्रीडी और जीवाये मिलकर किससे बनी है A B जो बनी है यह बानी है हमारी AP स्वारी AP नहीं यहाँ पर क्या था यह देखिए जो AB है AB इसे हम बोल सकते हैं AM PLUS MB है न AM PLUS MB बोल सकते हैं और जो CD है इसको बोल सकते हैं CM PLUS MD तो इसे बोल सकते हैं AM PLUS MB और इसे बोल सकते हैं CM PLUS MB अब हमारे क्या है यह तो हमारा पहले ही सिद्द हो चुका है है न CM बरस है CM बरस है CM और MB यहां से कड जयांगे जोकि बरावर है तो हमारे यहां स्प्या आगिया AM बराबर वहां से आगा AM बराबर हमारा MD के और देखिए यही हमें सिद्ध करना था दूसरा तो यह भी संगत भाग बराबर हो गए और यह भी संगत भाग बराबर हो गए उम्मीद करते हूं आपको समझ आ गया होगा यह देखिए AM और MD बराबर हो गए धन्यवाद दोस्तों क्लासिक स्ट्वेल से लेके नीट IIT जेही मेंस और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भरोसा आज ही डाउनलोड करें डाउटने टाप यह वाथ्साप कीजिए अपने डाउट्स 8444 चार्स उपर